It's a super Sunday match. जी हां, एक बहुत क्लासिकल मैच होने की उम्मीद, क्योंकि दो क्लासिकल टीमें सामने। Rajasthan Royals मुकाबला करने जा रही है Sunrisers Hyderabad का। पिछली बार के रनर अप Rajasthan Royals जाएगी Hyderabad में और केवल और केवल बिरयानी ही नहीं टारगेट होगा उनका, उनका टारगेट होगा अपनी पहली जीत इस IPL सीजन की, और इस बार वो वो कर सकें जो लास्ट सीजन वो शायद एक पॉइंट से या एक गेम से मिस कर गए थे। Sunrisers Hyderabad के लिए लास्ट IPL का सीजन भूलने लायक होगा। बहुत सारी कंट्रोवर्सीज, बहुत सारा बेकार प्रदर्शन, बट इस बार with a new captain, with a new hopes, वो तैयारियां करेंगे एक अच्छा कड़ा प्रदर्शन देने की, और जो वो पिछली बार गंदा प्रदर्शन कर कर गए उस सभी को इस बार वो रिवर्स कर कर एक अच्छा प्रदर्शन ही नहीं करेंगे, वो कोशिश करेंगे किस तरह चैंपियनशिप की रेस में सभी उनका नाम लेना शुरू कर दें, क्योंकि इस बार उन्हें चैंपियनशिप की रेस से ऑलरेडी बहुत लोग बाहर रख चुके हैं और ये शायद Sunrisers Hyderabad को पसंद ना आए। तो इसका मतलब ये होगा लास्ट सीजन के हिसाब से लास्ट IPL में बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाली एक टीम फेस ऑफ करेगी एक ऐसी टीम से जिसने बहुत घटिया प्रदर्शन किया। Hyderabad की टीम को थोड़ा सा समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो सकता है लास्ट सीजन, क्योंकि इन्होंने पहले अपने पांच मैच लगातार जीते, फिर नेक्स्ट पांच मैच लगातार हारे, और इस वजह से कहीं ना कहीं उनका पूरा कैंपेन जो है वो डीरेल हो गया। पहले पांच मैच जीतना और बाद में पांच मैच लगातार हारना, तो ये टीम जो भी करती है लगातार करती है, और पिछली बार यही प्रॉब्लम का उनका जो है बहुत बड़ा कारण बना था। और वही Rajasthan Royals की बात अगर की जाए, उनके लिए बिल्कुल परफेक्ट अपना जो है कैंपेन रहा था। नाइन विक्ट्रीज के साथ उन्होंने सीजन खत्म किया और ये उनका थर्ड बेस्ट विन रेशियो था IPL की हिस्ट्री में। वहीं स्टार पावर की अगर बात की जाए, Sunrisers Hyderabad ने काफी मोटा पैसा दिया और हैरी ब्रुक को अपनी तरफ ले लिया, और हैरी ब्रुक जिस तरह के इंपैक्ट वाले प्लेयर हैं, सभी की निगाह उनके ऊपर रहेगी। बहुत बड़ा इंपैक्ट प्लेयर है वो, और बहुत ही ज्यादा Hyderabad की टीम उन पर डिपेंड करेगी, ना ही केवल हार्ड हिटिंग के लिए बट बड़ी हिटिंग के लिए भी। और हैरी ब्रुक भी IPL में पहली बार आ रहे हैं, इससे पहले वो पाकिस्तान की लीग खेल रहे थे और उन्होंने प्रदर्शन इंग्लैंड में जिस तरह किया या इंग्लैंड की टीम के साथ जिस तरह किया, वो भी चाहेंगे एक बहुत अच्छा मार्क, एक इंपैक्टफुल मार्क इस सीजन में IPL में आकर करने के लिए। वहीं पर जेसन होल्डर के ऊपर नजरें रहेंगी। एक स्टार खिलाड़ी Hyderabad में होता था, वहां से अब वो खिलाड़ी आ गया है Rajasthan Royals पर। जिन लोगों को जेसन होल्डर का नहीं पता, ये एक ऑलराउंडर की तरह काम करते हैं, हार्ड हिटिंग बैट्समैन है, अच्छी खासी बॉलिंग डालते हैं, प्योरली इंपैक्टफुल प्लेयर है ये, और शायद Hyderabad ने इन्हें छोड़कर गलती कर दी है और यही बताने के लिए वो भी मैदान पर उतरेंगे और Rajasthan Royals के लिए अच्छा प्रदर्शन करने की उम्मीद करेंगे। लास्ट एडिशन ऑफ IPL में 863 रन बनाकर जॉस द बॉस बटलर ने सबको इंप्रेस किया था और बटलर चाहेंगे कि इस सीजन में भी वो अपने प्रदर्शन को कंटिन्यू करें और उससे भी बेहतर करें और उनकी फॉर्म में रहना, साथ में संजू सैमसन का साथ काफी जो है इंपॉर्टेंट रहेगा Rajasthan Royals के लिए, अगर उन्होंने इस चैंपियनशिप में, इस IPL की चैंपियनशिप को अपने घर लेके जाना है तो। जॉस बटलर की खासियत यह है कि उनका कोई भी स्कोर छोटा नहीं होता। चार शतक आए थे लास्ट सीजन में, तो इसलिए वो अगर चलना शुरू करते हैं तो बात दूर तलक जाती है और अगर वो दूर तलक उनकी ट्रेन चल पड़ी तो वो खतरा होगा Hyderabad के लिए। बटलर को रोकने के लिए एक शस्त्र है Hyderabad के पास, वो है उमरान मलिक। और उमरान मलिक की पेस के सामने प्रीवियस सीजन भी बटलर डीरेल हुए थे, तो क्या इस बार वो ब्रह्मास्त्र चलेगा? और अगर चला, और ये शायद एक डिसाइसिव जो है फाइट होने वाली है, वहां से उमरान मलिक, यहां से जॉस द बॉस बटलर, कौन जो है जीतेगा? और जो भी जीतेगा अपनी टीम को एक बहुत बड़ा एडवांटेज देकर जाएगा। उमरान मलिक का लास्ट सीजन बहुत इंप्रेसिव रहा था, जब उन्होंने 23 से कम की एवरेज पर 22 विकेटें निकाल दी थी और उनकी पेस के बारे में सबको पता है, तो he will be the man to watch out for. और Hyderabad की सारी उम्मीदें उन पर होंगी, बॉलिंग अटैक उनसे शुरुआत होगा और कहीं ना कहीं वो इंपैक्ट और अर्ली विकेट्स के साथ साथ एक इंपैक्ट दूसरी टीम पर उमरान मलिक की जिम्मेवारी होगी। अब बारी आती है प्रेडिक्शन टाइम की। यस, Hyderabad यानी कि Sunrisers Hyderabad अपने रेगुलर कैप्टन के साथ नहीं खेलेगा, भुवनेश्वर कुमार जो है कैप्टनसी करेंगे, but Rajasthan Royals in any case काफी स्ट्रांग है उनके सामने, चाहे पेपर्स पर हो जाए चाहे पास्ट रिकॉर्ड हो जाए, तो Rajasthan Royals क्लियरली फेवरेट करेगा और पॉसिबली जीतेगा भी। It will be called an upset अगर Hyderabad ये मैच जीतता है Rajasthan Royals के साथ, और अगर वो जीत जाता है तो काफी लोगों के जो भ्रम है कि Hyderabad कुछ नहीं कर पाएगा इस सीजन में, वो भी हटने शुरू हो जाएंगे और Hyderabad को वही टॉनिक चाहिए अपनी पहली गेम में। तो फेवरेट स्टार्ट करेगा Rajasthan Royals और Hyderabad अपनी परफॉर्मेंस से सबको गलत साबित कर सकता है और करना चाहिए अगर उन्हें इस टूर्नामेंट में आगे सक्सेसफुली बढ़ना है। आपको क्या लगता है जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और मिलता हूं मैं आपको अपनी नेक्स्ट किसी वीडियो पर नेक्स्ट cricket की टॉक्स में। Take care.